पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी के पास बड़ा रेल हादसा हुआ। इस हादसे में कंचनजंगा एक्सप्रेस ट्रेन की मालगाड़ी से भिड़ंत हो गई। यह हादसा इतना भीषण था कि कंचनजंगा एक्सप्रेस का एक कोच मालगाड़ी पर चढ़ते हुए आसमान की ओर उड़ गया। अब तक मिली जानकारी के अनुसार दोनों ट्रेनें एक ही ट्रैक पर आ गई थी, जिसके चलते यह हादसा हुआ है। इस हादसे में बंगाल की सी एम ममता बनर्जी ने ट्वीट किया है और कहा कि बचाव दल मौके पर भेजा जा रहा है। कटिहार मंडल के रंगापानी और निजबाड़ी वाली स्टेशन के बीच में स्टेशन पर खड़ी कंचनजंगा एक्सप्रेस को पीछे से मालगाड़ी ने टक्कर मार दी। कंचनजंगा एक्सप्रेस के करीब तीन बोगी पटरी से नीचे उतर गई। धक्का इतनी तेज था कि एक बोगी दूसरी बोगी पर चढ़ गई। घटना की सूचना पर कटिहार रेल मंडल में हड़कंप मच गया। कटिहार और एन जे पी से एक्सीडेंटल रिलीफ ट्रेन और मेडिकल वैन लेकर रेलवे के अधिकारी घटनास्थल की ओर गए। बताया जाता है कि घटना में करीब दो सौ से अधिक लोग जख्मी हुए हैं। इस घटना में कितने लोगों की मौत हुई है, इसकी अभी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है, लेकिन घटनास्थल से जो वीडियो वायरल हो रहा है, इससे स्पष्ट कहा जा रहा है कि इस हादसे में कुछ लोगों की जान जरूर गई है। बताया जाता है कि सियालदह जा रही कंचनजंगा एक्सप्रेस रंगापानी स्टेशन पर खड़ी थी। इसी बीच पीछे से मालगाड़ी जाकर उसे टक्कर मार दी। गार्ड बोगी और एस एल आर के साथ साथ जनरल बोगी भी बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। कई कोच रेलवे पटरी से उतर गए, जिस कारण सैकड़ों लोग जख्मी होने की सूचना मिल रही है। पूर्वांचल पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे के मुख्य जनसं पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी सब्याची डे ने घटना की पुष्टि की। उन्होंने कहा कि अभी कितने जख्मी हुए इसकी बात सामने नहीं आई है। इस घटना में कितने यात्री की मौत हुई है यह भी बात नहीं पता चल पाई है। मंडल और एन जे पी के कई वरिष्ठ रेल पदाधिकारी घटनास्थल की ओर रवाना हो गए। सीनियर डी सी एम धीरज चंद्र कलिता ने बताया कि एक्सीडेंटल रिलीफ ट्रेन और मेडिकल वाहन को रवाना किया गया है।
अभी थोड़ा गंभीर है। ये आप देख रहे हैं कंचनजंगा एक्सप्रेस है, ये पीछे यहाँ पे खड़ा था और पीछे से एक मालगाड़ी आके उसको ठोक दिया। तीन बॉगी अभी तक डिरेल्ड हुआ है, पांच फैटल्टी हुआ है, कैजुअलिटी हुआ है पांच, अभी तक हम रेस्क्यू कर लिया है। और मालगाड़ी का जो आगे का इंजन है वहाँ पे गैस कटर लगेगा, आर पी एफ भी आगे है, हम लोग लोकल पी एस से आगे है, ठीक है।
सर, डेथ कैजुअलिटी कितनी हुई है
अभी तक जो हिसाब है पांच हुआ है, ठीक है,
और कितने लोगों की मौत हुई है?
पांच का मौत हुआ है अभी तक, ठीक है।
अच्छा, और कितने इंजर्ड हुआ है?
इंजर्ड अभी तक twenty-five to thirty nearly, but the injuries are not fatal. We have already rescued them with their luggages. এবং এখানে আমরা हम लोग लोकल का एम्बुलेंस भी हम लोग अरेंज कर चुके हैं, ठीक है। वो जो पैसेंजर्स हैं हम लोग उन लोग को बाहर निकाल के एक यहाँ पे एक मदरसा में कैंप भी सेटअप किया है, वहाँ पे लेके जा रहे हैं और वहाँ से फिर आगे बस लेके एन जे पी तक लेके जा रहे हैं।
सर, कैसे हुआ था सर इंसिडेंट, कैसे हुआ था सर?
इंसिडेंट पीछे से मालगाड़ी आके ये कंचनजंगा जो एक्सप्रेस है, मालदा कंचनजंगा एक्सप्रेस है, इसको पीछे से कॉलिशन हो गया, ठीक है।